हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। Welcome है आपका nishu's zaika and vlog में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कटहल की बहुत ही झटपट वाली सब्जी कुकर में कैसे बनाएं, जैसे कि मैं रेगुलर बनाती हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे तीन से चार चम्मच सरसों तेल डालना है और फिर हरी मिर्च तेज पत्ता डालना है गरम करके और थोड़ा सा भूने। फिर हम यहाँ पे गरम मसाला, दालचीनी, लौंग, इलायची और बड़ी इलायची, जीरा, काली मिर्च ये सब डाल देंगे। और उसके बाद पाँच से छः प्याज को काट कर आपको अच्छे से डालना है। यहाँ पे लगभग ढाई सौ तीन सौ ग्राम प्याज। और फिर यहाँ पे आधा किलो आल, आलू और साढ़े सात सौ ग्राम कटहल, दोनों को अच्छे से छील कर काट कर तैयार कर लिया है, आप देख सकते हो धुलकर। और चलिए साथ में ऐड कर देंगे प्याज के साथ और इसे भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे, जिससे कि थोड़ा सा ये भून जाए और टाइम भी कम लगे। तो इस तरह से आप बहुत आसान तरीके से kathal ki sabji कुकर में बना सकते हो। पूरा वीडियो ज़रूर देखना। ये देखिए भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो सबसे पहले हमने डाला है दो चम्मच हल्दी पाउडर, यहाँ पे छोटा चम्मच। और फिर डालेंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो, जितना तीखा पसंद हो। और फिर हम यहाँ पे डालेंगे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर। तो ये देखिए आपको एक से डेढ़ चम्मच ऐड कर देना है। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो ये दो चम्मच हमने धनिया पाउडर डाला है और जीरा को हम ग्राइंड कर, करके डालेंगे। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे डेढ़ से दो चम्मच। और चलिए अब यहाँ पे मसाला तैयार कर लेते हैं। अदरक, लहसुन और दो टमाटर और जीरा को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए मसाला ग्राइंड हो गया है और इसको ऐड कर लेंगे। और अब हम इसको भूनेंगे कुछ देर के लिए। भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये मीट मसाला आता है, मटन मसाला, आपको इसमें दो पैकेट ऐड कर देना है इस तरह से। और फिर आप इसे कुछ देर के लिए भूनें, तीन से चार मिनट के लिए भूनें कुकर में मीडियम टू लो फ्लेम पे। सो ये डालने से आपका जो kathal ki sabji है बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने के साथ। ये देखिए सब्जी भुन गई है। अब हम इसमें एक से डेढ़ ग्लास पानी ऐड कर देंगे और इसमें दो सीटी लगाएंगे, एक फुल में और एक मीडियम टू लो में। यहाँ पे हमारी सब्जी कटहल की कुकर वाली तैयार है, आप देख सकते हो। सो इसे आप रोटी, चपाती, पराठे, चावल किसी के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही यम लगता है। सो वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट कीजिएगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। Bye bye and take care, thank you so much.